हेलो गाईश नमस्कार मैं आपका प्रियमीत्र सोनु भाटिया दी नैचुरूर प्लांट्स ओनलाइन नर्सेरी में आपका स्वागत है आप सभी से निमेदेन के इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथी बेल आइकन को दवाना ना भूलें इस चैनल के माध्यम से आपको सभी परकार के रियर पेड़ पहुदे के बारे में हम जानकारी देते हैं और उस पेड़ पहुदो को कैसे खरीबना है कैसे घर में लगाना है इस चैनल के माध्यम से आप सभी को बताते हैं यह वीडियो को आगे जादी देखें यह वीडियो प अज पर आज मैं फिर से जंगल में आया हुआ हूं यह जंगल देख लिए यहां पर तीन वाइट प्लास के पौधे हैं और आप लोगों ने मेरा पहला वीडियो देखा था वाइट प्लास के पौधे से अग दूद क्यू बढ़ता है तो जो आज मैं दिखाने वाइट प्लास के पौधे के जड़ के पास रखने से दूद क्यू बढ़ता है तो उसका प्रेटिकल एक महापुरूष ने बताया कि उसको जड़ को काटके देखे उससे दूद निकलता है इसलिए उस दूद को वो एर्जॉर्व करता है दूसरे ख यह चाकू जो है स्टील का है ना लोहे का आना कुछ के अगदम फ्लेक्चुएट इससे पेड़ पोदे पूजा फल उलकातने का स्पेसली इससे कुछ भी किया जा सकीता है यह लोहे का नहीं है ठीक है उसी तरह यह आप देख लीजिए जबकि पेड में मैं कभी भी इसमें मैं लोहा या इस से यूज में करता हूं मैं लकली रखा हूं अनुखिला आप देख लीजिए कि इस पेड के जड़ इधर आईए एक और पेड है हमारे पास वाइप पलास का आज मैं दिखाऊंगा आपको कि वाइट पलास के जड़ के नीचे आखिर दूर्च यू बरता है जिसकी हकीकत बहुत सारे लोग हम से ओडर किये थे कि हमें जड़ और पेड चाहिए उसका पत्ता लखड़ी चाहिए तो आज हकीकत जो है वह आपके सामने में रखने वाला है यह देखिए बागा यह बरखड देख रहे है वाइट पलास का है रोड नहीं अनकी यह प्रय है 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 यह यह देखिए पौदा है था ब्लास का, यह इसका देख सकते हैं पलास का, यह पत्ता है, अब बकाइधा आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर इसका पेर से दूद क्यों बढ़ता है, तो मैं आज आपको बता हैं यह देखिए उस पेड का जड है, यह देखिए यहां तक आया हुआ है, मैंने इसको जमील इसको पगड़ी तो यह देखिए इसका तना है इसको जैसे काट रहे है तो इससे दूध निकल रही है यह देखिए ये दूद, ये देखिए, अगर इसको हम इधर काटते हैं तो दूद निकलना अश्टार्ट हो जाता है, ये जितना काट रहे हैं, ये उतना दूद निकल रहे हैं, ये देखिए, ये कारण होता है, सफेद पलास के, ये देखिए, दूद बढ़ने का जो आप लोग कहानी सुने हो, बिल्कुल सही सुने हैं, आप देख लिए, मैं इसका सबूत आपको साच्छा दे रहा हूँ, ये इस पलास पुदे का ये जड़ हुआ, ये देखिए, इस पलास का पत्ता यहीं पर ये देखिए, इसको, यही है, छोटा भी पाधा निकल रहा है, कि देख रहे हैं, मैंने इसको जड़ को ऐसे कलेक्ट किया है, आप लोगों को भेजने के लिए, तो जैसे माल लिए, ये जगा है, पगड़िए, कमरा पगड़िए, ये जगा है, तो जैसे माल लिए, ये जगा भी देखिए है, साफ से तरह कुछ नहीं नहीं करा, ये दूद कलना स्टार्ट यह देखिया यह दूद निकल गया यह होता है इसमें गुन इसी लिए सफेध पलास के पोधे में सब बढ़ता है यह देखिये देख रहे है ना दूद कल रहा है आप देख लिए इदे कुछ नहीं है यहां देखिए छिल दिया लाल लाल निकल रहा है पर यहीं हलका सा ज्यादा ने यह देखिए हलका सा ऐसे टिसू कर दीजिए और बस ऐसे गवा दिजिए ऐसे खच बना दिजिए यह देखिए हैं। यह निकलना स्टार्ट हो गया, यह देखिए, यह लाइव आप लोगों को दिखाय जा रहा है, यह देखिए, यह दूध है, बिल्कुल दूध, वाइट, और इधर आईए, अब इस पेड की गाता है, तो मैंने दूसरे पेड का, यह पेड का तना देख लीजिए, ठीक है, इस पेड का तना आप में देख लिया, बकाइदा, हम यहाँ लोहे से वार नहीं करेंगे, यह देख लीजिए, लकड़ी का है, और यह देखिए, अब बस, दो से तीन मेंट के अंदर, वहाँ से अगरम रेड रेड, कौपर को गलाने वाली, निकलेगी, यह देखिए, निकल गए, यह देखिए, यह आप अगर हम कौपर चुबो, तो गल जाएगी, और आप लोग को सबसे बड़ी बात, यह हमारे पास बंदुक बेल है, यह देखिए, बंदुक बेल, चितावरी लकड़ी, जिसको आप लोग बोलते हो, इल्टी बेल, यह देखिए, हमारे जंगल में भरे पड़े हैं, यह देखिए, यह सब चितावरी लकड़ीया हैं, और देखना के लिए, आप इधर आईए, यह देखिए, यह देखिए, य किया जिन कुछन को कि वही चग कर सकते हैं तक के लिए राम राम में पोधे मांगे मैं उनको भेजने के लिए घंगल चिजन अशी थी है यह यह लोहे की चाकु नहीं है प्यूर श्टील है यह प्योर स्टील इस चाकू से पेड़ पोधे खरपतवार ही काटने के लिए स्पेशली मैंने लिया है जिसको बोलते हैं यह है अर्जून का यह अर्जून का पोधा है अगर किसी को दिल की बिमारी हो या कोई भी प्रोब्लम हो तो उसका इलाज क्या रहा सकता है इसको बोलते ह इसको सख्वा बोलते हैं इससे जितने भी दातों में प्रोब्लम हो या पेट की कोई भी समस्या हो इसके लिए इसके चाल को और इसे बीज को पीस करके पीने से दातों की समस्या इसके अगर दातून करते तो कभी दातों में पारिया नहीं लेगेगा किसी भी तरह की समस्य के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं और भी हमारे पूरे जंगल को दिखिए यह पूरा घंगोर जंगल है तो शुरुवात है हमारा जंगल और वाइट प्लास की हकीकत क्या है वह आपको दिखा दे इस तरह लगातार मेरा इसके उपर और मैं सर्विच्छन करूंगा और विशेष जानकारी आप लोग को बीच मिलाओंगा इसी तरह आप हमसे बने रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी लो इस अब मैं आपको गूगल क्रोम के उपर अपने वेबसाइट को सर्च करके बताता हूं कहां पर है गूगल क्रों को आपन करना है दी नेच्रोल प्लांट्स लिखना है टी एच लिगे दी दिनbnbn laam फ्लाइंट फूरा करें रूंपकित है इसको नुजिए भक्तिंब प्लाइब ख्ला अब देखना प्लाइबु इसको ग्रीड़ हुट्व ही प्लांस्का फ्लाइब भग्रीड़ अरका है दूट्वन खुर्ण प्लाइब으रेकि 25 कि नाम्iping यह देखिया आपको इंस्टाग्राम है गूगल प्ले स्टोर पे भी अप्लिकेशन अबलेबल है यह आपका दी नेच्रल प्लांट्स ओनलाइन फेस्बुक पेज है इस पे भी आप जो भी कर सकते हैं और यह हमारे सबसे उपर में वेबसाइट है वेबसाइट पे जैसे जात हैं आप सभी से निवेदन है कि इसमें शॉपिंग जरू करें वह भी बिल्कुर सच्टे और विफायती दामों में हमारा वेबसाइट फुल गया है इसमें हर तरह का पेड़ बहुत आप देख सकते हैं यह सफेद चंदन लाल चंदन भूलन बेल और यह सभी तरह का बीज ह है पेड़ है पौधे हैं लकड़ी है आप देख लिए इसमें आ रहे हैं ठीक है तो आपको अगर कोई भी चीज़ बुक करना हो एक्जामपल रेड़ चंदन पर हम लोग क्लिक करते हैं तो यह खुल रहा है यह जैसे इसको बुक करना तरह तरह का फोटो देख सकते कोई दिखत नहीं है पर अगर इसमें प्रॉब्लम आ रही है आपको तो यह कॉल का इकन आपको दिख रहा होगा इस पर क्लिक करके आप हमें कॉल कर सकते हैं यह देखिए वाट्सअप का इकन आपको उपर में कौनटक्ट करना चाहते हैं तो आप हमने के यहाँ पर आ जाईए इस वेबसाइट के साथ खरीदे विये कोई भी पेड पोधा, जड़ीबूटी तीन साल की गरेंटी के साथ दी जाते हैं अगर तीन साल के अंदर कोई भी पोधा गर्ल जाता है तो हम उसे रिप्लेश्में करते हैं आप सभी से निवेदन है कि इस साइड के द्वारा पेड़ पोधे जरूख खरीदें और पर्यावरन को सुध बनाने में हमारा साथ दें कॉंटेक्ट यूज में आपको आना है कॉंटेक्ट यूज में आनिक भाद आप हमारा मेरा नाम मेरा मुबाइल नंबर आपके सामने आ गया हमारा इमेल एड्रेस वह रहे सब कुछ आगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप यहां पर अपना नाम जो भी संति में ठीक है अब सब कुछ सब्मिट कर करके मैं सब्जेक्ट क्या है और कुछ भी जो भी लिखना विटीसी आप हमें सेंड कर दीजिए सब यह हमारे पास आजाएगा मुबाइल लोमर करके ठीक है हम उसका रिपलाई आपको जरूर से जरूर देंगे और थोड़ा बैक होते हैं थोड़ा बैक होने के बाद हम दिखाते हैं आपको यह देख लिए कितना मस्त इंट्रो बना हुआ बहुत बढ़िया साइट है छे दिन में हम लोग डेलेरी देते हैं इसके जरीए ठीक है श्वी तरह की बीज़ आफ़र आते रहते हैं ओख देख लिए हमारा नब्सुनकर कर सकते हैं यह जय से करियेगा वोससर्ट में आजाएगा बट यह मैं टैब में खोला हूं तो टैब में email ID include नहीं क्या हूं इसलिए यहां पर नहीं बता रहा है उसके लिए sorry आप इसे कर सकते हैं ठीक है तब तक के लिए धन्यवाद मैं आपका सब्चिंतक सोनु भाठिया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकन को